हेलो स्टूडेंट्स, आज के टॉपिक में हम लोग स्टडी करेंगे methods of generating induced EMF. So an induced EMF can be produced by changing the magnetic flux linked with a circuit. ध्यान देना है कि ईएमएफ जब भी इंड्यूस्ड होता है उसके पीछे का रियल रीज़न क्या होता है, तो यह रीज़न है चेंजिंग the magnetic flux. जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज किया जाता है, चाहे प्रोसेस जो भी हो, हम लोग यहाँ पर तीन मेथड देखेंगे। तीन तरह से मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज किया जाता है जिसका इफेक्ट होता है, अ, ईएमएफ इंड्यूस्ड होना। आइए हम लोग बात करते हैं। ये तो फ्ल-, अ, फ्लक्स का एक्सप्रेशन है। Three, uh, three methods to induce EMF, that is number one, changing the magnetic field B. हम लोगों ने फैराडेज के एक्सपेरिमेंट को देखा किस तरह से एक बार मैग्नेट को कॉइल के नज़दीक लाया जाता है, फिर बार मैग्नेट को कॉइल से दूर ले जाया जाता है। इसके बाद फिर बार मैग्नेट को स्टॉप रख करके कॉइल को मूव कराया जाता है अवे और फ-, और टुवर्ड the bar magnet किया जाता है। इस तरह से हम लोग देखते हैं कि अलग-अलग केसेस में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को चेंज किया जाता है, जिसे हम लोग कह सकते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज किया जाता है और जिसका परिणाम ईएमएफ इंड्यूस्ड होते हैं। नंबर टू में हम लोग देखेंगे changing the area A of the coil. ये प्रोसेस हमने लास्ट वीडियो में आपको बताया है, वह होता है मोशनल ईएमएफ। मोशनल ईएमएफ में हम लोगों ने देखा किस तरह से, अ, कॉइल के एरिया को डिक्रीज किया जाता है, वन पार्ट मूवेबल होता है और जैसे जैसे मूव करता है उसका एरिया छोटा होता जाता है और छोटा होने की वजह से नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स घटते जाते हैं इसके अंदर में, जिसका नतीजा होता है ईएमएफ इंड्यूस्ड होते हैं। लास्ट वाले टॉपिक को आज हम लोग बात करेंगे changing the relative orientation theta of B and A, where B is magnetic field, A is area vector of the plane of the coil and theta is the angle between the area vector and the magnetic field B. So, और ये जो थर्ड वाला मेथड है, दिस में this is also called theory of AC generator. आइए हम लोग बात करते हैं क्या है। तो जैसा हम लोग डायग्राम देख पा रहे हैं, consider a coil P Q R S free to rotate in a uniform magnetic field B. सीधे डायग्राम पर आते हैं, P Q R S, P Q R S आप एक कॉइल देख पा रहे हैं और ये मैग्नेटिक फील्ड है जो इस तरह से राइट डायरेक्शन में बढ़ा हुआ है। क्या करना है, ये इस तरह से सेट किया गया है कि ये इस यहाँ पर फ्रीली रोटेट कर सकता है। अब है यहाँ पर फ्लेमिंग राइट हैंड लगेगा, क्योंकि हमें मालूम है फ्लेमिंग राइट हैंड रूल हमें इंड्यूस्ड ईएमएफ के डायरेक्शन को बताता है। प्लस और भी जानकारियाँ हैं जिन्हें हमें, अ, थोड़ा देख लेना है। और मैग्नेटिक फ्लक्स का जो फॉर्मूला है that is already known, B A cos theta, जो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं पिछले वीडियोस के हिसाब से। A is the area ओके, और थीटा जैसा कि अभी हमने दिखाया, थीटा जो होता है वो किस तरह से होता है, किस, किस वेक्टर के बीच में है। तो यह एरिया वेक्टर जो कि आप देख पा रहे हैं, सपोज ये कॉइल है, कॉइल का ये प्लेन है, उस प्लेन पर एरिया वेक्टर का डायरेक्शन परपेंडिकुलर होता है। तो इस, अ, एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर के बीच का जो एंगल होता है यह थीटा होता है। जैसे जैसे ये घूम रोटेट होता है वैसे वैसे ये थीटा का वैल्यू चेंज करता है। और आगे हम लोग बढ़ते हैं, जैसा कि हम लोग जानते हैं theta equal to omega T, हम लोगों ने ये पढ़ा है क्लास एलेवेंथ में ही। थीटा क्या है एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ओमेगा क्या है angular velocity and T is time. So theta is equal to omega T and phi is B A cos omega T. यहाँ पर हम लोगों ने क्या लिखा, अभी हम लोगों ने देखा phi, this phi is equal to B A cos theta, इस थीटा की जगह हम लोगों ने बैठा दिया ओमेगा टी और हमारा एक्सप्रेशन ये मिला B A cos omega T. अब इसके बाद हमें देखना है कि ई एम एफ कितना इंड्यूस्ड होगा। तो ई एम एफ का जो फॉर्मूला फैराडेज ने दिया था, it was E equal to minus D phi by D T और फाई is magnetic flux. यहाँ पर हम लोग B A cos omega T बैठा देंगे और ये डिफ्रेंशिएशन का फॉर्मेशन है। यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, एरिया कांस्टेंट है और ये जो टाइम है ये वेरिएबल है। पूरा ये एंगल को अगर टाइम से डिफ्रेंशिएट किया जाए तो कॉस ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा माइनस साइन ओमेगा टी और ये माइनस और ये वाला माइनस कैंसिल होकर के प्लस हो जाएगा, जैसा हम देख पा रहे हैं B A omega sine omega T. और अगर मान लिया जाए, क्योंकि हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर जो कॉइल है वह वन टर्न का है, इस कॉइल को इस two turn, three turn, four turn और एन टर्न तक बनाया जा सकता है। जितने ज़्यादा टर्न होंगे उतना ज़्यादा करंट इंड्यूस्ड होगा। और हम लोग इसे लिखेंगे if coil has N turns then the total induced E M F will be N B A. N से मल्टीप्लाई करेंगे, ये वन रोटेशन के पर जो करंट, सॉरी जो ई एम एफ इंड्यूस्ड होता है वन रोटेशन कॉइल के वजह से, और अगर यहाँ पर टू रोटेशन कॉइल है, थ्री है, एन टाइम्स अगर रोटेट किया गया है कॉइल को, मतलब कॉइल रोटेशन का मतलब यहाँ पर है turn, not rotation, turn, N turn coil है। यहाँ पर सिंग-, सिंगल टर्न का कॉइल था, टू टर्न का होता तो टू से मल्टीप्लाई करते, थ्री टर्न का होता तो थ्री से मल्टीप्लाई करते, और एन टर्न का होगा तो एन से मल्टीप्लाई करेंगे और हमारा फाइनल फॉर्मूला हो जाता है N B A omega sine omega T. And this is the expression for induced E M F when a coil is rotating in a magnetic field. और थोड़ा सा आपको मैं बता दूंगा, आप लोगों ने जरूर नीचे क्लास में ही पढ़ लिया है या आपको मालूम होगा फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, कि ये जो करंट का डायरेक्शन होता है फ्लेमिंग राइट हैंड रूल के हिसाब से होता है। आप अपने राइट हैंड के, अ, फिंगर्स को, थंब को, फोर फिंगर, मिडिल फिंगर को स्ट्रेच करेंगे और मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में आप रखिए अपने पॉइंटिंग फिंगर को, और थंब को आप रखिए कॉइल के मोशन के डायरेक्शन में। जैसे अगर आप इस वाले पार्ट की बात कर रहे हैं तो आप एस और आर का मोशन किधर दिखा रहे हैं या फिर पी क्यू का मोशन किधर है, ऊपर है या नीचे है, तो उसके हिसाब से उसका कॉरस्पॉन्डिंग करंट का डायरेक्शन इंड्यूस होता है। चलिए तो डायरेक्शन की बात है, लेकिन ऑल फ़िलहाल हम लोग को देखना था कि जो करंट इंड्यूस्ड होता है, सॉरी जो ई एम एफ इंड्यूस्ड होता है उसका एक्सप्रेशन क्या होता है। So it is N B A sine N B A omega sine omega T. और आगे हम लोग इसको और डेवलप करेंगे। अगर यह जो थीटा है जिसे हम लोगों ने लिखा है ओमेगा टी, यह मैक्सिमम कब होगा? जब ओमेगा टी का वैल्यू 90 डिग्री होगा, क्योंकि साइन ओमेगा टी वन हो जाता है। और इस तरह से हम लोग बात करेंगे कि यह वैल्यू रिड्यूस कर जाएगा और यह बन जाएगा ई not and maximum के लिए हो जाएगा N B A, sorry N B A omega. और हम लोग इस ओमेगा की जगह पर लिख सकते हैं टू पाई एफ। ये एफ क्या है? This is frequency, जिसे हम लोग टू पाई बाई टी भी कर सकते हैं। So this is the expression for induced E M F. और ये साइन ओमेगा टी कहाँ चला गया? क्योंकि साइन 90 डिग्री अगर है मैक्सिमम वैल्यू के लिए तो वो वन हो जाता है, तो यहाँ पर हमने साइन ओमेगा टी को साइन 90 डिग्री होने की वजह से वन करके छोड़ दिया। और ये जो हमारा फाइनल रिजल्ट है वह मिला E equal to E naught sine omega T. यहाँ पर हम लोग क्या देख पा रहे हैं, ये जो ई नॉट है ये हमारा एक एम्पलीट्यूड है और साइन ओमेगा टी क्या है, तो यह ओमेगा टी एंगल है और इसे हम लोग कहेंगे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। और इस ओमेगा टी को हम लोग लिख सकते हैं two pi F T also, क्योंकि ओमेगा को लिखा जाता है two pi by T and one by T is equal to frequency. So यहाँ पर एफ लिख दिया, लिखा गया है। और हम लोग इस रोटेटिंग पार्ट को देख सकते हैं किस किस तरह से ये रोटेट करता है और उसका कॉरस्पॉन्डिंग ग्राफ बनता है, जिस ग्राफ को भी जानना जरूरी है क्लास ट्वेल्थ में। तो जैसा हम देख पा रहे हैं, अभी आप इस कॉइल को देख पा रहे हैं, ये कॉइल जीरो डिग्री एंगल बनाए हुए है। इस कॉइल का जो एरिया का डायरेक्शन है वो कुछ इस डायरेक्शन में इस तरह से होगा। और सॉरी, आप प्लेन पर इमेजिन करिए, ड्रॉ कर पाना संभव नहीं हो पा रहा है। तो इस पर जो एरिया वेक्टर होगा इस प्लेन के पर परपेंडिकुलर, और ये जो लाइन है इस तरह से ब्लैक कलर के, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है, दोनों अभी एक ही डायरेक्शन में होंगे और उनके बीच का एंगल जीरो डिग्री है। तो यहाँ पर हमने देखा है जीरो। उसके बाद क्या होगा, इस वाले पोजीशन में आप यहाँ से इस तरह से एक ऊपर की तरफ लाइन ड्रॉ करिए इस पोजीशन से, जो कि एक एरिया वेक्टर होगा। और चलिए यहाँ से होना चाहिए, तो वह एरिया वेक्टर है ऊपर की तरफ और वह इस लाइन के साथ जो कि मैग्नेटिक फील्ड का लाइन है उसके साथ 90 डिग्री का एंगल बनाएगा और उसका कॉरस्पॉन्डिंग ग्राफ ये बनेगा, क्योंकि हमें मालूम है कि यह जो हमारा एक्सप्रेशन मिला है वह साइन का है, ये डिपेंड करेगा साइन ओमेगा टी पर। ये ई नोट तो हमारा मैक्सिमम वैल्यू होता है ईएमएफ का, जो फिक्स है कांस्टेंट है, ये हमारा साइन ओमेगा टी ही वेरिएबल है। और ये साइन ओमेगा टी मैक्सिमम कब होगा, जब ये 90 डिग्री होगा तब। और हमने देखा कि इसका वैल्यू यहाँ मैक्सिमम है और अगर आपको ज़रूर मालूम होना चाहिए, अगर आपने, आप मैथ्स के तो ज़रूर मालूम होगा, बायो वाले को थोड़ा दिक्कत होता है, लेकिन आप आसानी से समझ सकते हैं कि साइन का ग्राफ या कोस का ग्राफ कैसा बनता है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि यह साइन पर डिपेंड कर रहा है, साइन ओमेगा टी पर। तो इस तरह से हमने देखा कि जब एंगल 90 डिग्री होता है तो ये मैक्सिमम हो गया, और उसके बाद फिर आप देख पा रहे हैं ये और ये सेम है, तो फिर से वही बात हो गया, लेकिन इस बार जो एंगल है क्योंकि वन रोटेशन हो चुका है, अब एंगल 180 डिग्री का है और साइन 180 का वैल्यू फिर से जीरो होता है, तो value sine zero is zero, तो टोटल ई एम एफ zero हो जाता है। फिर आगे बढ़ते बढ़ते वह इस वाले पोजीशन में आता है जो आप देख पा रहे हैं, एक बार रिपीट हो गया, और यहाँ पर फिर से angle between the area vector and the magnetic field is 90 degree and क्योंकि यह रोटेशन होकर के आया है और इस पोजीशन में एंगल बना हुआ है 270, that is three pi by two, and here the angle is, here the value of sine omega t is maximum, और फिर से इस तरह से कंटिन्यूसली ऐसे ऐसे करके ये चलता जाएगा। आइए हम लोग बस एक छोटा सा डायग्राम देख लेते हैं कि एक एसी जनरेटर डीसी जनरेटर कैसा होता है। तो हम लोगों ने अभी एसी जनरेटर की बात की, यह एसी जनरेटर देखने में कुछ इस तरह से होता है, एक तरफ नॉर्थ पोल, एक तरफ साउथ पोल, और इनका जैसा कि हम लोग ने यहाँ दिखलाया है मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स इस तरह से कंटिन्यूस बन रहे होते हैं। नॉर्थ से साउथ की तरफ मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन होता है, और यह कॉइल इस मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बीच, इस मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बीच में रोटेट कर रहा होता है, जैसा कि ये रोटेट कर रहा है डीसी जनरेटर, और उसका कॉरस्पॉन्डिंग आउटपुट करंट इस वाले पार्ट से बाहर निकलता है, और यहाँ से हम लोग किसी डिवाइस को कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, thank you.